So, दोस्तो जाशियरा, जब मैंने अधि परुष पर लास्ट बीटिव बनाई थी तो मैंने सोचाथ हुँआ आप कोई वीडियो नहींपनाऊँगा आति पर अभ मैं सीटा वीडियो बनाऊँगा इसके मुवी के रुवी पर आधि परुष के में शकार होकने वाले है différentes उनने फिरन से एक बार मोगा दिया आदपुरुष पर बात करने के लिए जो के आदपुरुष का final trailer इस final trailer को देखके यह पुरूओ हो चुगा है यह फाइनली कुछ भी ढंका देखने को नहीं मिनने वाला इस movie से मुवी रिलीज होने जार यह 16 जुन को और उससे 10 दिन पहले इनोंने बहुत बड़ा इमान रखके एक फाइनल ट्रेलर रिसकरा जो कि बिल्कुल भी धंका नहीं है इसका मेरी मान तो बिल्कुल भी जुरूद नहीं थी इसका जो पहले ट्रेलर आया था वो बहुत ही जादा अच्छा था यह ट्रेलर हमारे को याद दिलवार ही इसके पहले टीजर का जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं था वहीं से कुछ हमारे को देखने को मिला इस final trailer में भी So हमारे को क्या क्या देखने को मिला इस trailer में उसके बारे में बात करूँगा इस video में उससे पहले अगर आप लोगों ने उभी तक मेरे चाहिए को subscribe दी किया तो प्लीज आके subscribe कर लिजी तो इस trailer ने भी उमीदों पर पानी फिरा इसके पहले टीजर की तरह जापर हमारे को बहुत ही जादा खराब BFX और CGI देखने को मिल रहा है इसके जलते फिर से वहीं ती नहीं आदा के जब लोगों ने इसके teaser को देखके दबा कर ट्रोलिंग किया था वहीं से कुछ हमारे को फिर से देखने को मिला इस trailer के release होने के बाद मेरी सूस तो यह कि इस trailer की विल्कुल भी जुरूत नहीं थी अगर इन लोगों ने प्रमोशन करना था तो कोई चोटी मोटी clip या कोई चोटी मोटी वीडियो यूज कर लेते यह दूसरे trailer की strategy इन लोगों की बहुत जादा खराम निकल चुकी है जापर इन लोगों ने फिर से मोका दे दिया लोगों को इस movie के बारे में बुरा बात करने के लिए तो इन लोगों ने मोका दिया तो फिर से एक बार करते हैं इसको जलील तो सबसे पहले इन लोगों ने रावन को ऐसे चुपा लिया है जैसे कि रावन को चुपा के इन लोगों ने बहुत बड़ा तीर मार लिया हूँ जो कि एक बहुत ज़्यादा अची strategy है जिसके लिए इन लोगों को बहुत ज़्यादा पैसा और टाइम लगेगा जो कि इन लोगों ने करने की कोशिश की पर मुझे लग रहा है वो सारा बेकार गया पर ये 6 मिने में बहुत सारी चीज़े चेंज कर सकते थे पर वहीं पर हमारे को कुछ नए scene भी देखने को मिल रहे है जहाँ पर सबसे पहले ये scene जिसे देखके मैं ये बोलना चाहरा हूँ जाहे कुछ भी हुआ और मायन में पर रावन सीतामा को ऐसा तो लेके बिल्कुल भी नहीं गया होगा इस scene को देखके तो ऐसा लग रहा कि कोई horror movie देख रहे है जापर किसी ने पोजास्ट कर लिया है ये किसी को फिर रावन की scene देखके ऐसा लग रहा कि कोई video game देख रहे है जहाँ पर हम लोगों को इतने बड़े-बड़े animated cartoon देखने को मिल रहे है जिसे देखके साब साब पता चल दागी कि इन लोगों ने बिल्कुल भी मेनेत निगे इस movie के CGI पे ऐसा लग रहा कि बानव सेना से लेकर राक्षा सेना तक इन लोगों ने कहीं न कैसे चोरी किया है फिर dialogues की क्या बत करें यहाँ पे कुछ लोगों फइंड हो जाएंगे पर पहले मेरी बात पूरी सुन लो dialogues बहुत ही जाद अच्छे है पर इन लोगों ने उसको भी अच्छे से सिंख करने का गस्ट बिल्कुल भी नहीं किया सब कुछ भीक्रा फिकरा है जापे इसका action देखके तो ऐसा लग रहा है कि कोई वीडियो गेम चल रही हो चाहिए वो प्रवास के action जीन हो बाना सेना के या फिर राकसस के सब के सब ऐसे लग रहे है कि कोई वीडियो गेम चल लही हो जो आई पने पहले ट्रेलर ने क्रेड़ कर रहा हैं तो वो सारा का सारा मिट्टी में मिल चका है इस ट्रेलर से फ़र इन सब चीजों से चीजों से सिरफ हम ही परेशान हो रहीं कि वो लोग फिलिंग के साथ क्या कर रहे हैं हम लोग का दिख़ विपिडियो में ब्ताये था कि वो लोग पेहलें प्रविट में चल लेे हैं और हिंदी तामिल मलैलम और कंड़ को मिलाकर बता जाया रहा कि इस yağने से 1000 क्रोड की तर प्रविजनस का लिया चीनश चेट जाहिन लोगों को घंटा पर रखनी पड़ना हमारी फिलिंग के साथ खेल के फिर मैंने कुछ वीडियो देखें जापर लोगों को कहना है यह कि हमारा को 500 करोड में अफ्तार जैसा मुवी देखने को मिलती है जिसका सबसे बड़ा एक्जम्पल है हाल फिलार में आया टीजर हनुमेन का जिसका बजट सिर्फ 200 करोड बताया जा रहा है और इन दोने मुविस के बहुत ज्यादा फरक है और वहीं हम लोगों पास में भी बहुत ज्यादा अच्छा बहुत ज्या सब्सक्राइब करना मद भूलना अपने उस दोस्के साथ जू शही करना जिसे फिल में केड़ा है कुछ कहना कुछ बताना में मिल जाएंगो शोशल मीडिया पर आज के लिए इतने ही मिलता हूं वीडियो में तब तो के लिए नवशकार